इस दौरान, कोरोना के दौरान गरीबों के लिए हमने पूरी तरह से फ़ूड सिक्योरिटी, उनको खाने की दिक्कत किसी तरह की नहीं होनी चाहिए। फ़ूड सिक्योरिटी के लिए जब तक ये कोरोना का की मार रहेगी और लोग अपनी रोज़ी रोटी कमा नहीं पाएंगे, हमने उनकी फ़ूड सिक्योरिटी का पूरा प्लान बनाया है। जैसा मैंने बताया था, इकहत्तर लाख लोगों को हमने साढ़े सात किलो प्रति व्यक्ति के हिसाब से मुफ्त राशन ऑलरेडी बांट दिया है, सब लोगों के घर में चला गया है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके पास राशन कार्ड नहीं था, लेकिन वो भी गरीब थे, उन्हें भी राशन की ज़रूरत थी। ऐसे लोगों के लिए हमने दस लाख लोगों के लिए फ्री राशन की व्यवस्था की थी, लेकिन अब निकल के आ रहा है कि ऐसे और भी बहुत लोग हैं। तो आज सरकार ने ऐसे तीस लाख लोगों के लिए और राशन का इंतजाम किया है। तो इकहत्तर लाख लोगों को तो हमने राशन बांट दिया, ऑलरेडी उनके घर चला गया। जिन लोगों के पास राशन कार्ड नहीं है, इनकी भी काफ़ी एप्लीकेशंस, लगभग अड़तीस लाख एप्लीकेशन आई हैं। तो उसमें हमें लगता है कि कई लोग हो सकता है राशन लेने ना आए, लेकिन आएंगे तो सबको देंगे। आज सरकार ने निर्णय लिया तीस लाख और लोगों को राशन दिया जाएगा जिनके पास राशन कार्ड नहीं है। तो लगभग एक करोड़ लोगों को दिल्ली के अंदर हम लोग फ्री राशन दे रहे हैं। दिल्ली की दो करोड़ की आबादी है, तो लगभग आधी आबादी को दिल्ली सरकार दिल्ली की आधी आबादी को फ्री राशन दे रही है।